हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Bihar Police कांस्टेबल के अंदर जो एक्साइज कांस्टेबल का फॉर्म निकला था उसका आज यहाँ पे लास्ट डेट होने वाला है। और ये फॉर्म का डेट क्या बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा, बहुत से बच्चों का मन में सवाल होगा। तो यहाँ पे मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये जो फॉर्म का जो डेट है अब वो नहीं बढ़ेगा। अब कारण क्या है, मैं इतना दावे के साथ क्यों कह रहा हूँ, कारण यहाँ पर ये है कि ये जो वेबसाइट है ये अभी तक में सर्वर का कोई भी इसमें इशू नहीं हुआ है, यानी कि सर्वर बहुत अच्छा चला है, कहीं भी प्रॉब्लम नहीं हुआ है। जब सर्वर का प्रॉब्लम होता है तभी जाके जो डेट होता है वो आपका एक्सटेंड होता है, यानी कि बढ़ता है। लेकिन यहाँ पर सर्वर में कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा है, मैं बहुत दिन से देख रहा हूँ, बहुत अच्छा चल चल रहा है। और फॉर्म का डेट आज लास्ट है, फिर भी ये बहुत अच्छा स्मूथली चल रहा है। तो अब मैं बात करूँगा कि इस फॉर्म के अंदर टोटल ऑनलाइन फॉर्म कितना फिलअप हो चुका है, और साथ में ये भी बात करेंगे कि टोटल यहाँ पे कंपटीशन कितना होने वाला है, और बात ये भी करेंगे कि इसका एग्ज़ाम कब तक हो सकता है। तो चलिए इन सभी चीज़ के बारे में बात करते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि टोटल फॉर्म के बारे में तो मैं आपको हमेशा कहा था कि यहाँ पर रजिस्ट्रेशन मैं करता था और वहीं पे पता चलता पता चलता था कि टोटल ऑनलाइन फॉर्म कितना हुआ है। तो मैंने यहाँ पे सब डिटेल भर लिया है। अब यहाँ पे चलेंगे नीचे और यहाँ पे जो डिक्लेरेशन होता है उसके ऊपर क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे जो कैप्चा कोड होता है इसे भरना होता है। आप यहाँ पे देखेंगे मेक पेमेंट का जो ऑप्शन है, मैं मेक पेमेंट के ऊपर क्लिक किया। अब मैं यहाँ पे पेमेंट को कंप्लीट नहीं करने वाला हूँ, लेकिन यहाँ पे मुझे एक नंबर मिलता है जिससे ये पता चल जाता है कि टोटल फॉर्म कितना फिलअप हो चुका है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो ऑर्डर नंबर है ना, यही टोटल नंबर ऑफ फॉर्म को दिखाता है। तो मैं आपको पहले दिन से कहा हूँ, आप अगर मेरे चैनल पे पहले से चल रहे होंगे और देख रहे होंगे इसको, तो मैं पहले जब फॉर्म का स्टार्ट हुआ था तब भी मैंने इसको दो दिन पहले, दो फॉर्म के स्टार्ट के दो दिन बाद मैंने फॉर्म बता बनाया था कि वीडियो के कितना फॉर्म गिर चुका है। तो वहाँ पे मैंने बताया था कि जो दो जीरो जो है ना, आगे का टू जीरो जो है, ये क्या है, इसका कोड है, यानी कि 2022 में वैकेंसी निकली है तो ये टू जीरो इसका क्या कोड है। और उसके बाद जो लास्ट का छः डिजिट जो बचता है यही क्या होता है, टोटल ऑनलाइन फॉर्म को दर्शाता है कि टोटल ऑनलाइन फॉर्म कितना गिर चुका है। अगर मैं इस पेमेंट को कंप्लीट करूँगा ना तो मुझे ये रजिस्ट्रेशन नंबर क्या होगा, मुझे मिल जाएगा। यही रजिस्ट्रेशन नंबर होता है। जब बच्चे फॉर्म ऑनलाइन करते हैं तो वो क्या करते हैं, इन नंबर को ध्यान नहीं देते हैं और वो डायरेक्टली पेमेंट कर देते हैं। क्या होता है अगला प्रोसेस में कि पेमेंट जाता है फर्स्ट। अब बच्चे बोलते हैं कि भाई मुझे तो कुछ मिला नहीं प्रूफ, अब मैं कैसे फॉर्म को भरूं। तो ये जो नंबर होता है ना, यही बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर ये आपने पहले ही दौरान में अगर इसको कैप्चर कर लिया होगा तो आपको यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होता है। और वो जो है रजिस्ट्रेशन नंबर आपको इसी के माध्यम से फिर आप लॉगिन करके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन मान लीजिए किसी बच्चा का पेमेंट कट गया और उनका यहाँ पे कुछ नहीं मिल पा रहा है, तो कम से कम आपको 24 घंटा नहीं, कम से कम देखा जाए तो 10 घंटा तक आपको वेट करना पड़ता है कि बाद में अपने मोबाइल नंबर से फिर आप क्या कर सकते हैं, लॉगिन करेंगे तो आपको लॉगिन हो जाता है, लेकिन पैसा आपका बर्बाद नहीं होगा, ये यहाँ पर ध्यान रखिएगा।
अब लास्ट टाइम फॉर्म भरेंगे, आज सोचिएगा कि आज ही फॉर्म भर लें, आज ही कुछ प्रॉब्लम हो जाए तो ये पॉसिबल हो सकता है कि आपका फॉर्म पैसा चला ही जाए और बाद में उसको सात दिन के अंदर वो रिफंड कर दिया जाता है। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ था जो आपको बताना भी जरूरी है। अब चलिए बात करते हैं तो टोटल नंबर फॉर्म कितना फिलअप हो चुका है। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं आगे का दो जीरो हटाने के बाद कितना बचता है, तो five nine four five three nine, यानी कि मैं कहूँ तो पाँच लाख चौरानवे हज़ार पाँच सौ उनचालीस फॉर्म जो है अगर मैं इसे कंप्लीट कर देता हूँ तो ये फिलअप हो जाएगा। तो यहाँ पे एक्सपेक्टेड पता चल चुका है कि कितना फॉर्म यहाँ पे फिलअप हुआ है, तो लगभग लगभग छः लाख के आसपास जो फॉर्म है वो फिलअप हुआ है। और अभी जो चल ही रहा है तो अभी लास्ट रात तक चलेगा फॉर्म, तो कम से कम मान के चलिए कि छः लाख बीस हज़ार तक आसानी से तो फॉर्म फिलअप होगा ही होगा, ठीक है। लेकिन अगर बात कर लेते हैं कि इसमें फेक रजिस्ट्रेशन भी तो हुआ होगा बहुत सा, हाँ तो वो भी हुआ ही होगा। तो कितना लगभग होगा, तो जब पाँच लाख छः लाख है इसमें ज़्यादा नहीं तो तीस से पचास हज़ार के बीच में क्या होगा, यहाँ पे फेक पाँच सॉरी तीस से पचास हज़ार के बीच में फेक रजिस्ट्रेशन हुआ होगा। तो कभी मान के भी चलिए तो कम से कम सर पाँच लाख तो फॉर्म यहाँ पर जो है जेन्युइन तो फिलअप हुआ ही हुआ होगा। तो ये जो दिखा रहा है कि यहाँ पे फॉर्म बहुत ज़्यादा फिलअप हुआ है। आपको पता होगा कि फॉर्म का संख्या कितनी है, टोटल छः सौ नवासी है, ठीक है। टोटल पोस्ट कितना छः सौ नवासी है। आपको पता ये भी होगा कि इसके कितना रिजल्ट गुना रिजल्ट दिया जाएगा, तो पाँच गुना रिजल्ट दिया जाएगा। अगर आप इसको मल्टीप्लाई करेगा तो चौंतीस सौ पैंतालीस सीट बच्चों का यहाँ पर रिजल्ट जो होगा पहला एग्जाम से फिजिकल के अंदर होगा, यानी कि फर्स्ट एग्जामिनेशन से फिजिकल एग्जाम में जाने के लिए आपको चौंतीस सौ पैंतालीस बच्चे का सिलेक्शन किया जाएगा। और उन चौंतीस सौ पैंतालीस बच्चे का यहाँ पर फिर से क्या होगा, तो उन लोगों का यहाँ पर यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और फिजिकल यहाँ पे होगा, ठीक है। और उसके बाद जो बच्चे पास करेंगे तब उनके लिए मेडिकल एग्जामिनेशन जो आगे का प्रोसेस होता है वो आगे फॉलो किया जाएगा। तो अब बात करते हैं कि एक सीट के ऊपर कितना यहाँ पे फाइट होने वाला है। तो मैं यहाँ बता रहा हूँ कि पाँच लाख पचास हज़ार जो फॉर्म यहाँ पे फिलअप हुआ है लगभग लगभग यहाँ मान के चलते हैं, तो इसको क्या करना आपको है, भागा देना है कितना से, तो चौंतीस सौ पैंतालीस बच्चा से भागा देना है। जब इसको आप भागा दीजिएगा तो यहाँ पे आप पाइएगा क्या कि कितना फॉर्म यहाँ पे फिलअप हुआ है, एक सॉरी कितना बच्चा एक सीट के ऊपर फाइट कर रहा है। तो लगभग लगभग आप यहाँ देखेंगे तो एक सौ उनसठ पॉइंट छः आता है, यानी इसका मतलब ये है कि इसका एक सौ साठ बच्चे लगभग एक सीट के ऊपर भी फाइट कर रहे हैं। अब बात करते हैं कंपटीशन क्या आसान लग रहा है, नहीं, कंपटीशन तो काफ़ी टफ है। यहाँ पे कंपटीशन क्या है, बहुत ही ज़्यादा टफ है, क्योंकि एक सौ साठ बच्चे पर एक सीट के ऊपर फाइट करना, वो भी सिर्फ पीटी के अंदर, वो बहुत ही हार्ड है, ठीक है। तो यहाँ पे कंपटीशन तो बहुत ही ज़्यादा टफ है, इसलिए आपको अच्छा से यहाँ पे मार्क्स लाने होंगे, मेहनत करना पड़ेगा ताकि आपका रिजल्ट अच्छा से हो जाए। आप चलिए बात करते हैं कि इसमें कि एग्जामिनेशन डेट या एग्जाम कब तक हो सकती है। अगर मैं आपको इसका एक्सपेक्टेड डेट बता दूं तो यहाँ पर जो है एग्जामिनेशन जो आप देख पाएंगे, तो यहाँ पे आप देख पाएंगे ये जो नोटिफिकेशन है पिछले बार का है, जो जो छिहत्तर पोस्ट पे जो वैकेंसी निकाला गया था एक्साइज कांस्टेबल का, तो यहाँ पे मैं उसका आपको दिखा रहा हूँ। तो वो जो फॉर्म आपका था स्टार्टिंग जो हुआ था पिछले बार वाला, वो तेरह अगस्त दो हज़ार बाईस को हुआ था और फॉर्म भरने का जो लास्ट डेट था वो तेरह सितंबर दिया गया था। इस बार भी एक महीना आपको दिया था फॉर्म भरने के लिए।
और यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस का वो था। अब देखिए इसमें एडमिट कार्ड कब जारी किया गया था इसका, तो एडमिट कार्ड आपका 30 सितंबर 2022 को ही जारी कर दिया गया था। यानी इसका मतलब क्या है कि फॉर्म भरने के मतलब कि 17 दिन के अंदर यहाँ पे एडमिट कार्ड भी यहाँ पे रिलीज हो चुका था और यहाँ पे 16 अक्टूबर 2022 को फिर एग्जामिनेशन भी हो चुका था। तो ये जो एग्जामिनेशन जो आपका है वो लगभग कितना दिन के बाद हुआ, सितंबर से 1 अक्टूबर, यानी कि आपको मैक्सिमम यहाँ पे एक मंथ उसमें समय दिया गया था, एक ही मंथ के अंदर एग्जामिनेशन जो है कंडक्ट करा लिया गया था। तो अभी जब आपका फॉर्म दिसंबर में कंप्लीट हो रहा है तो आप मान के चलिए कि जनवरी में एग्जामिनेशन आपका हो सकता है, जनवरी 2023 में एग्जामिनेशन हो जाएगा। लेकिन अगर मैं मानूं कि थोड़ा सा भी क्या है, अभी बिहार, अभी बिहार का इंटर में और मैट्रिक का भी एग्जामिनेशन होगा फरवरी तक में, इसके बाद बीपीएससी का भी एग्जामिनेशन होने वाला है। अभी ये सभी एग्जामिनेशन डेट के कारण क्या हो सकता है, ये जो है एक दो महीना बढ़ सकता है, यानी कि मार्च तक भी आपका एग्जामिनेशन यहाँ पर कंडक्ट हो सकता है इसका, लेकिन मार्च अप्रैल से ज़्यादा नहीं जाने वाला है। तो यहाँ पर जो है एग्जामिनेशन का एक्सपेक्टेड डेट जो मैं बता रहा हूँ वो महीना जो यहाँ पर है वो आपका जनवरी भी हो सकता है, फरवरी आपका नहीं होने वाला है और मार्च में आपका सेकेंड या थर्ड वीक तक से हो सकता है। तो ये जो है एक्सपेक्टेड डेट है कि एग्जामिनेशन आपका 2 से 3 महीने के अंदर ले लिया जाएगा, इसलिए आपको तैयारी अच्छी तरह से करना है। आप चलिए ये भी बात कर लेते हैं कि इस बार कट ऑफ कितना जा सकता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं जो पिछला 76 का जो वैकेंसी हुआ था छिहत्तर पोस्ट के ऊपर, उसमें जो कट ऑफ जो जारी किया गया था वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो वहाँ पर यहाँ पर कितने बच्चे सिलेक्शन किए थे वो नहीं देखना है, यहाँ पे देखना कि मेल में जनरल कैटेगरी का कितना कट ऑफ किया था, 86 किया था। तो मान के चलिए जो कंपटीशन यहाँ पे टफ है तो 80 के आसपास में वैकेंसी या 80 से बेरासी या छियासी के बीच में जो होगा आपको कट ऑफ यहाँ पर जनरल कैटेगरी का जाएगा। अभी नहीं कर सकता है कंफर्म, लेकिन ये एग्जामिनेशन तो क्वेश्चन पर डिपेंड करता है, लेकिन मान के चलिए तो पिछले बार जब छियासी गया है तो इस बार भी 80 से 85 के बीच में जा सकता है। ई डब्ल्यू एस का लगभग 80 गया है और फीमेल का चौवन गया है, एस सी का छिहत्तर गया है, यानी एस सी के अंदर भी कंपटीशन ज़्यादा टफ हो चुका है और फीमेल एस सी के अंदर 70 सीट गया है। उसी प्रकार से एस टी में बहत्तर नंबर गया था। ई बी सी में भी देख रहे हैं कंपटीशन यहाँ भी टफ है, 80 नंबर गया था मेल का और बहत्तर नंबर फीमेल का। बैकवर्ड क्लास का भी 80 और बहत्तर ही गया था मेल और फीमेल का, और बैकवर्ड क्लास वुमेन का यहाँ पर 70 गया था। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कोई भी ऐसा कैटेगरी नहीं है जिसमें कि आपको 70 नंबर से कम आपको मार्क्स इसका कट ऑफ बना है। तो ये जो है कट ऑफ जो है ना 70 प्लस अगर आप मार के आ रहे हैं, अगर फीमेल है तो आप सेफ कैटेगरी में हैं, लेकिन अगर मेल आप हैं, अगर आपने 80 प्लस मार रहा है सही सही, तो आपका यहाँ पर रिजल्ट जो है वो बन सकता है। तो इस प्रकार से जो कट ऑफ के बारे में भी हो गया और मैंने आपको हर एक चीज़ यहाँ पे समझा दिया एग्जामिनेशन के बारे में भी। तो चलिए आशा करता हूँ ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलेंगे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.